Hello friends, welcome to my YouTube channel school of knowledge. आज मैं आपके लिए jiv vigyan विषय की pathyojna लेकर आई हूँ, जिसका प्रकरण है Jal Pradushan। आइए देखते हैं कि Jal Pradushan के लिए pathyojna कैसे तैयार करेंगे। इसके लिए हम सबसे ऊपर लिखते हैं pathyojna संख्या, उसके बाद लिखेंगे छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका का नाम, फिर लिखते हैं विद्यालय का नाम। विद्यालय का नाम वो होता है जहाँ पे आप प्रशिक्षण ले रहे होते हैं। उसके बाद एक टेबल बनाते हैं जिसके अंतर्गत ये छह कॉलम बनाए जाते हैं, जिसमें जो पहला कॉलम होता है वो होता है दिनांक का। दिनांक वो दिनांक होता है जिस दिन आप ये शिक्षण कार्य करेंगे। फिर होता है कक्षा, तो कक्षा सात के लिए बना है। विषय इसका विज्ञान है, उप विषय jiv vigyan है, चक्र एक है और अवधि जो है चालीस मिनट है। किसी किसी विद्यालय में अवधि जो है थर्टी फाइव मिनट की होती है। उसके बाद नंबर आता है प्रकरण का, तो प्रकरण हमारा है Jal Pradushan। प्रकरण लिखने के बाद हम लिखते हैं उद्देश्य। तो उद्देश्य दो तरह के दिए जाते हैं, एक उद्देश्य होता है सामान्य उद्देश्य और दूसरा होता है विशिष्ट उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य जो होता है वो आपके विज्ञान विषय से संबंधित होता है, तो इसमें आप जो भी उद्देश्य लिखेंगे उसको विज्ञान विषय को ध्यान में रखते हुए लिख सकते हैं, आप स्वयं भी बना सकते हैं। और चार से छह उद्देश्य दिए जाते हैं। तो इसमें पहला उद्देश्य है बच्चों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, दूसरा है छात्रों की तार्किक मानसिक शक्ति का विकास करना, तीसरा छात्रों में आत्मविश्वास की भावना को जागृत करना, चौथा छात्रों की अवलोकन क्षमता को विकसित करना और पांचवा है छात्रों की बौद्धिक तथा मानसिक शक्ति का विकास करना। तो ये पांच जो है सामान्य उद्देश्य हैं। उसका नंबर आता है विशिष्ट उद्देश्य का। जो विशिष्ट उद्देश्य होता है वो आपका प्रकरण से संबंधित होता है, जो प्रकरण आपको पढ़ाना है। तो जो प्रकरण आपको पढ़ाना है, ठीक है, तो आप उस उसको आप स्टूडेंट को किस तरह से समझाएंगे वही उद्देश्यों को यहाँ पे इंगित होते हैं विशिष्ट उद्देश्य में। तो जो पहला उद्देश्य है वो है ज्ञानात्मक उद्देश्य। तो ज्ञानात्मक, ज्ञानात्मक इसका मतलब क्या है, ज्ञानात्मक मतलब कि ज्ञान अर्जित करना। तो इसमें क्या होगा कि छात्र जो है Jal Pradushan के बारे में जान सकेंगे और दूसरा है छात्र Jal Pradushan के कारणों को जान सकेंगे, ठीक है। दूसरा है बोधात्मक उद्देश्य, उसके अंतर्गत जब ज्ञान प्राप्त होगा तो उसको समझने भी लगेंगे, ठीक है। तो समझेंगे किस तरह से कि छात्र Jal Pradushan तथा उसके कारणों को समझ सकेंगे और छात्र Jal Pradushan को दूर कर सकने के दूर करने के उपायों को समझ सकेंगे, ठीक है। ये बोधात्मक हो गया। फिर तीसरा उद्देश्य होता है क्रियात्मक उद्देश्य है। क्रियात्मक उद्देश्य में छात्र खुद एक्टिविटी करेंगे, खुद उस कार्य को करने के कर, समझ के कर लेंगे। तो उसमें क्या लिखेंगे कि छात्र Jal Pradushan के कारणों को बता सकेंगे और छात्र जल के प्रदूषण, जल को प्रदूषण मुक्त करने के उपायों का क्रियान्वयन कर सकेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका उद्देश्य। उसका नंबर आता है सहायक सामग्री का। तो सहायक सामग्री में हम लिखते हैं कि Jal Pradushan को दर्शाता चार्ट पेपर, रोलिंग बोर्ड, संकेतक, चौक डस्टर, गिलास का पानी या पानी की बोतल जो है, जो भी वहाँ अवेलेबल होगा आपको लेके अपना प्रदर्शन कर सकते हैं। फिर उसके बाद पूर्व ज्ञान तो पूर्व ज्ञान में हम लिखते हैं कि छात्रों को प्रकरण से संबंधित तथ्यों की सामान्य जानकारी है। उसका नंबर आता है प्रस्तावना का। प्रस्तावना प्रश्न निकालने का। प्रस्तावना प्रश्न में हम क्या निकलवाते हैं? प्रकरण निकलवाते हैं। प्रकरण जो है बच्चों के पूर्व ज्ञान पे आधारित होता है। बच्चों का जो पूर्व ज्ञान है उसी को हमको किससे जोड़ना है? उनके नवीन ज्ञान से जोड़ना होता है। तो आइए देखते हैं कि प्रस्तावना के प्रश्न कैसे निकाले जाते हैं। तो इसमें इसमें इस तरह से टेबल बनाते हैं। तो शिक्षिका प्रश्न करती है कि बच्चों ये क्या है और क्या कर रही है? पानी से, पीने के पानी से भरी बोतल को दिखा रही है, ठीक है? बोतल को क्लास में दिखाते हुए पूछती है कि बच्चों ये क्या है? तो बच्चे देखते हैं कि भाई आजकल के बच्चे सभी लोग बिस्लेरी के वाटर है तो किनले है वाटर, ये सब रेल नीर है, ये सब मार्केट में अवेलेबल है। तो बच्चे भी देख रहे हैं तो बोलते हैं देखिए कि सर ये तो मैडम ये तो पीने का पानी की बोतल है या पानी की बोतल है, ऐसे कुछ भी वो जवाब देंगे, ठीक है? फिर आप उनके आंसर को लेके अगला क्वेश्चन पूछेंगे। अच्छा तो ये बताइए ये बोतल में कुछ भरा है ना, पानी चूँकि भरी हुई है तो ये पानी की में, इस पानी की, इस बोतल में क्या भरा हुआ है? तो बच्चे क्या जवाब दे देंगे कि इसमें मैडम इसमें पानी भरा हुआ है। फिर आप उससे अगला क्वेश्चन पूछेंगे पानी को लेके, पीने का पानी, कि अच्छा ये पीने का पानी कैसा है, साफ है कि गंदा है? तो बच्चे क्या जवाब देंगे कि ये साफ पानी है, ठीक है। उसके बाद आप क्या अगला क्वेश्चन पूछेंगे साफ पानी को लेके कि यदि इस साफ पानी में थोड़ा सा चौक मिला दिया जाए तो पानी कैसा हो जाएगा? तो बच्चे क्या बताएंगे, पानी गंदा हो जाएगा या फिर दूषित हो जाएगा, ठीक है। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेंगे इससे लेके कि दूषित पानी या जल को विज्ञान के शब्दों में क्या बोल सकते हैं? तो बच्चे क्या बताएंगे कि जल प्रदूषित हो गया है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछ देंगे, अगर बल बच्चे यहाँ बता दिए कि तो तब तो यही समस्यात्मक नहीं बता पाए तो यहाँ समस्यात्मक हो गया, लेकिन अगर बता दें कि जल प्रदूषित हो गया तो अगला क्वेश्चन इसको लेके बन जाएगा कि अच्छा बताइए जल प्रदूषण से क्या तात्पर्य है, या आप पूछ सकते हैं जल प्रदूषण से आप क्या समझते हैं, जल प्रदूषण के बारे में आप क्या जानते हैं, इस तरह से आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं बच्चों को, तो बच्चे यहाँ पे समस्यात्मक हो जाएगा। जब इस तरह के जो सवाल पूछते हैं, तात्पर्य समझते हैं, ठीक है, तो ये क्या है, वन वर्ड आंसर नहीं रह जाता है, फिर वन वर्ड यहाँ पे इलोबरेटेड आंसर होता है। तो जब तब बच्चे संभावित आंसर देते हैं, जब संभावित आंसर दे रहे हैं तो वो समस्यात्मक हो जाता है, ठीक है। जब समस्यात्मक हो गया तो हमारा प्रकरण निकल जाता है। तो फिर शिक्षिका उद्देश्य कथन करती है कि बच्चों आज हम लोग विज्ञान विषय के अंतर्गत जल प्रदूषण के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। उसका नंबर आता है पाठ प्रस्तुतिकरण का। तो पाठ प्रस्तुतिकरण करने के लिए इस तरह से टेबल बनाया जाता है जिसमें पांच कॉलम होते हैं, ठीक है। तो पांच कॉलम में पहला कॉलम होता है क्रम संख्या का, दूसरा होता है शिक्षण बिंदु का, तीसरा है छात्र अध्यापिका कथन, चौथा छात्र कथन और पांचवा होता है श्यामपट्ट कार्य का। तो पहला शिक्षण बिंदु है जल प्रदूषण, ठीक है। शिक्षिका प्रश्न करती है कि जल प्रदूषण से क्या तात्पर्य है, बच्चे क्या समस्यात्मक हो गया ये, तो शिक्षिका स्पष्टीकरण देगी क्या स्पष्टीकरण दे रही है देखिए कि जब जल की भौतिक, रासायनिक तथा जैविक गुणवत्ता में ऐसा परिवर्तन हो जाए जिससे यह जीवों के लिए हानिकारक तथा प्रयोग हेतु अनुपयुक्त हो जाता है तो यह जल प्रदूषण कहलाता है। ठीक है, उसमें तीनों गुणों में परिवर्तन आ जाता है तो वो प्रदूषित जल हो जाता है। तो इधर साथ ही साथ श्यामपट्ट पे भी लिख दिया कि जल के भौतिक, रासायनिक तथा जैविक गुणों में परिवर्तन होना जल का जल प्रदूषण कहलाता है। आपने इधर श्यामपट्ट पे भी लिख के दिखा दिया। ठीक है, उसके बाद इससे रिलेटेड बोधात्मक प्रश्न पूछ लिया कि जब जल के भौतिक तथा उसके जैव भौतिक, रासायनिक तथा उसके जैविक गुणों में परिवर्तन हो जाता है तो ऐसे जल को क्या कहते हैं? तो बच्चे क्या पूछ जवाब दे देंगे, प्रदूषित जल कहते हैं। क्योंकि जो आपने पढ़ा है जस्ट तुरंत क्वेश्चन भी पूछ लिया था कि हम जो पढ़ा रहे हैं वो बच्चों को समझ में आ रहा है कि नहीं, ये होता है बोधात्मक प्रश्न पूछने का मतलब। ठीक है, फिर दूसरा प्रश्न पूछ लिया कि प्रदूषित जल क्या पीने योग्य होता है? तो क्या हो, बच्चे जवाब देंगे कि पीने योग्य नहीं रहता है। ठीक है, उसका दूसरा शिक्षण बिंदु लेंगे कि जल प्रदूषण के कारण व उसका हानिकारक प्रभाव, कि जल प्रदूषण का कारण क्या है और उससे क्या उसका दुष्प्रभाव क्या पड़ता है। तो शिक्षिका प्रश्न करती है कि जल प्रदूषण के कारण तथा उसके हानिकारक प्रभाव के बारे में आप क्या जानते हैं। ठीक है, तो बच्चे क्या हो जाएंगे, मौन हो जाएंगे, समस्यात्मक हो गया। ठीक है, तो शिक्षिका स्पष्टीकरण देगी कि जल प्रदूषण के कारण व उसके प्रभाव को निम्न बिंदुओं के द्वारा समझा जा सकता है। ठीक है, तो पॉइंट वाइज बताया गया है कि क्या क्या कारण है। तो उसमें पहला पॉइंट है सीवेज व सीवेज व अपमार्जक को झील, नदी व तालाब में प्रवाहित करना। दूसरा, मनुष्यों द्वारा नदियों में नहाना, कपड़ा धोना व पशुओं को नहलाना आदि। तीसरा, औद्योगिक अपशिष्ट व कृषि अपशिष्टों को नदी नालों में प्रवाहित करना। चौथा, बड़ी मात्रा में घरेलू सीवेज को नदियों में प्रवाहित करने से यूट्रोफिकेशन की स्थिति उत्पन्न हो जाना। और पांचवा है जल प्रदूषण के कारण टाइफाइड, अतिसार, हैजा, पीलिया जैसे रोग फैलते हैं। और छठा है कारखानों से निकलने वाले प्रदूषकों से नदियों में रहने वाले अच्छे सूक्ष्म जीवों की संख्या कम हो जाती है। तो पता चल गया कारण और उसके साथ ही साथ उसके प्रभाव से भी, उसके वजह से अगर जल जल प्रदूषण हो गया है तो क्या बीमारियां होंगी और उससे के साथ साथ क्या समस्या और उत्पन्न होंगी, वो भी हमने इस शिक्षण बिंदु में लिख के बता बोल के बता दिया। उसके बाद हम इधर साइड में जो है श्याम पट पे लिख के दिखा देंगे कि क्या कारण है। तो घरेलू अपशिष्ट, अपमार्जक, औद्योगिक एवं कृषि अपशिष्टों को नदी नालों में प्रवाहित करना, इसके कारण हो जाता है जल प्रदूषण। फिर क्या दिखा कि जल प्रदूषण के कारण कौन कौन सी बीमारियां हैं, टाइफाइड, हैजा, पीलिया, अतिसार आदि रोग फैलते हैं। और क्या लिख दिया कि साथ ही पानी में रहने वाले जो अच्छे सूक्ष्म जीव हैं उनकी संख्या में कमी आ जाती है। तो ये सारी चीजें हमने श्याम पट पे भी लिख के दिखा दिया। ठीक है, तो दोनों चीजें हो गई आपकी। उसके बाद नंबर आता है आपका बोधात्मक प्रश्न का। तो जो हमने पढ़ाया उसी से रिलेटेड बोधात्मक प्रश्न पूछ लिया कि Jal Pradushan के कारण होने वाली दो बीमारियों के नाम बताइए, तो बच्चे बता देंगे कौन कौन सी बीमारियां, टाइफाइड और हैजा है, ठीक है। उसका दूसरा प्रश्न पूछ लिया कि Jal Pradushan के केवल दो कारणों को बताइए, तो क्या पहला एक कारण बच्चे बता देंगे कि सीवेज व अपमार्जक का नदी नालों में बहना और दूसरा जो औद्योगिक अपशिष्टों का नदी नालों में मिलना, ठीक है। सीवेज मतलब घरेलू अपशिष्ट जो आ रहे हैं, ठीक है, उसका मतलब है। तो ये हो गया आपका दूसरा शिक्षण बिंदु। उसके बाद नंबर आता है तीसरे शिक्षण बिंदु का। तो तीसरा शिक्षण बिंदु है, अब आपने देख लिया कि किस कारण होता है और क्या उसका हानिकारक प्रभाव है, तो जब प्रभाव देख लिया तो अब उसका निवारण भी हमें जानना होगा। तो तीसरा शिक्षण बिंदु हो गया हमारा Jal Pradushan का निवारण। तो उसमें शिक्षिका प्रश्न करती है कि Jal Pradushan का निवारण कैसे किया जा सकता है। बच्चे क्या मौन हो जाएंगे, समस्यात्मक हो जाएगा। तो शिक्षिका स्पष्टीकरण देगी कि घरों तथा कारखानों से निकलने वाले अपशिष्ट पदार्थों को पूर्ण रूप से शोधन के उपरांत ही जलाशयों में विसर्जित किया जाए। दूसरा है नली नाली वाहित मल पोखरे तथा झील आदि की नियमित रूप से सफाई कराई जाए। तीसरा है समुद्र व अन्य जल स्रोतों में तेल रिसाव तकनीक व लकड़ी के बुरादे का प्रयोग करके हटाने का प्रयास किया जाए। और पांचवा चौथा है मध्य निर्माणशाला से निकले अपशिष्ट पदार्थों तथा जैविक व्यर्थ ठोस पदार्थों का प्रयोग बायोगैस संयंत्र में कर कर उससे ऊर्जा उत्पन्न करने का कार्य किया जाए। तो ये सारे जो है उसके निवारण है कि हम Jal Pradushan को कैसे सही कर सकते हैं, ठीक है। तो साथ ही साथ इधर श्यामपट्ट पे भी लिख के दिखा दिया दूसरे साइड में कि Jal Pradushan का निवारण कैसे किया जा सकता है, ये नियमित रूप से जल स्रोतों की सफाई की जाए। दूसरा है कि घरों तथा कारखानों से निकलने वाले अपशिष्ट पदार्थों का संयंत्रों में शोधन कर किया जाए। तीसरा है मृत जीवों मृत जीवों को मृदा में दबा देना चाहिए जिससे कि उनके अवशेष जल को दूषित न कर पाए। और चौथा है घरों में शौचालयों का प्रयोग करके इस तरह से हम जो है ये सब सारी चीजें करके हम जो है Jal Pradushan को जल दूर कर सकते हैं, यानी जल को का शोधन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जो Jal Pradushan का निवारण के लिए आवश्यक होती हैं। अब इससे रिलेटेड बोधात्मक प्रश्न पूछ लेंगे कि Jal Pradushan के से निवारण के केवल दो तरीकों को बताइए, तो जवाब दे देंगे बच्चे की घरेलू तथा औद्योगिक अपशिष्टों का संयंत्रों द्वारा शोधन किया जाए। मतलब जो निकल रहे हैं अपशिष्ट उनको डायरेक्ट जो नदी नालों में ना भेज के पहले उनका शोधन किया जाए, उसके बाद उनको नदी नालों में डाला जाए, ठीक है। फिर दूसरा दे दिया कि नाली पोखरे तथा जलाशयों की नियमित रूप से सफाई की जाए। तो इसका क्या मतलब कि जो कूड़े कचरा गंदगी सब उड़ रहे हैं, जो नदी नाले को पाट रहे हैं, तो हम उसका नियमित रूप से सफाई करेंगे तो जल कैसा हो जाएगा, हमारा साफ रहेगा, ठीक है। फिर उसका दूसरा प्रश्न पूछ लिया कि जल से तेल की अशुद्धि को कैसे दूर कर सकते हैं, तो बच्चे क्या जवाब देंगे, चूषक तकनीक का प्रयोग करके, जिस तथा लकड़ी के बुरादे का प्रयोग करके, ठीक है। लकड़ी के बुरादे जो होते हैं क्या करते हैं, तेल को एब्जॉर्ब करते हैं, तो ये बच्चों को याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका बोधात्मक प्रश्न। उसके बाद नंबर आता है पुनरावृत्ति प्रश्न का। तो पुनरावृत्ति प्रश्न में आप तीनों ही शिक्षण बिंदु से एक एक प्रश्न ले लीजिए। तो पहला हमने प्रश्न पूछ लिया कि Jal Pradushan क्या है, फिर हमने दूसरा प्रश्न पूछ लिया कि Jal Pradushan के कारक तथा उसके हानिकारक हानिकारक प्रभाव को बताइए। और तीसरा प्रश्न पूछ लिया कि जल प्रदूषण निवारण के केवल दो उपायों को बताइए। तो इस तरह से करके हम बच्चों से पुनरावृत्ति प्रश्न पूछेंगे, ताकि जब ये मतलब पुनरावृत्ति प्रश्न मतलब कि जब पूरा शिक्षण कार्य खत्म हो गया तब पूछ रहे हैं। बोधात्मक प्रश्न एक एक शिक्षण बिंदु पढ़ाते जा रहे हैं और क्वेश्चन पूछते जा रहे हैं, ये अंतर होता है दोनों में, ठीक है? उसका नंबर आता है श्यामपट सारांश का। तो श्यामपट सारांश में आपने जो भी चीज़ पढ़ाई है उसको बहुत ही इन शॉर्ट फॉर्म में आप बच्चों को श्यामपट पे करके दिखा सकते हैं कि जल प्रदूषण क्या है। तो उसमें लिख दिया कि जल के भौतिक, रासायनिक तथा जैविक गुणों में परिवर्तन होना जल प्रदूषण कहलाता है। फिर दे दिया जल प्रदूषण का कारण क्या है कि घरेलू, औद्योगिक तथा कृषि अपशिष्टों का जल में प्रभावित होना, जिसके कारण टाइफाइड, पीलिया, हैजा, अतिसार आदि रोग फैलते हैं। ठीक है, उसके बाद जल का संयंत्र जल का संयंत्रों द्वारा शोधन करके जल को शुद्ध किया जा सकता है। उसके बाद नंबर आता है गृह कार्य का। तो गृह कार्य में बच्चों को दे दिया कि जल प्रदूषण के कारण, निवारण तथा उसके हानिकारक प्रभाव को याद करके आना है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की pathyojna Jal Pradushan. फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। Take care, bye.